डियर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर मैंने Cantonment Board Shahjahanpur का जो है वैकेंसीज़ के बारे में मैंने आपको बताया था, जिसमें मैंने बताया था कि कब से कब तक जो है आप फॉर्म भरेंगे। तो एक महीना पहले मैंने इस पे वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड किया था और आप जो है भरने वाले होंगे। तो लगभग सभी लोग जो है इस फॉर्म को भर ही दिए होंगे। बट यहाँ पे कुछ लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर मुझे जो है सिलेबस बताइए। तो डियर मुझे क्योंकि एक महीना पहले जो वीडियोस मैंने बनाया और उसको आज अगर कोई पूछे तो कई सारे फॉर्म्स के बारे में मैं बताते रहता हूँ, तो मुझे याद नहीं था। ठीक है, तो मैंने अप्रॉक्सीमेटली बोला होगा कि ऐसा ऐसा सिलेबस होगा, बट मैंने सोचा कि एक बार मैं खुद से रिकॉल कर लेता हूँ कि क्या सिलेबस था, कि कैसे है, कब Admit card आएगा, ताकि आप लोगों को भी पता चल सके। ठीक है, तो यहाँ पे वैकेंसीज आपका तीन तरीके का था, आर एम ओ जिसका एक सीट था, तेईस साल से पैंतीस साल एम बी बी एस वाले अप्लाई कर सकते थे। ठीक है, असिस्टेंट टीचर का दो सीट था, जनरल के लिए एक और ओबीसी के लिए एक, इक्कीस से तीस साल। बैचलर डिग्री आपका टीईटी या सीटीईटी होना चाहिए या डीएलएड वगैरह ये सभी होने चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते थे। उसके बाद जूनियर असिस्टेंट में दो सीट, जनरल का एक और ओबीसी का एक, जो कि इंटरमीडिएट पे आपका अप्लाई करना था, और कंप्यूटर का जो है थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, टाइपिंग वगैरह होना चाहिए। तो ये जो है यहाँ पे दिए गए थे। तो यहाँ पे जो एज लिमिट था वो भी मैंने बता दिया कि age relaxation as per government rules OBC और एस सी एस टी को जो है दिए जाएंगे तीन साल और पाँच साल। ठीक है, तो ये अपडेट था। तो यहाँ पे जो मेन जो चीज़ें थी वो यहाँ पे था कि ए आर एम ओ का जो एग्ज़ाम है ये रिटन टेस्ट और इंटरव्यू होगा। वही अगर जूनियर असिस्टेंट और असिस्टेंट टीचर की बात किया जाए तो written test and skill test जो है होने वाला था। ठीक है, और इसका जो Admit card है एग्ज़ाम्स के पहले ही दिया जाएगा, ऑब्वियसली एग्ज़ाम के बाद थोड़े ना Admit card आएगा। तो यहाँ पे सिलेबस आपको मैं बता दूं, एक बार ध्यान से सुन लीजिएगा। वैसे पिछले जो मैंने वीडियोस बनाया था उसमें भी मैंने सिलेबस के बारे में आपको जो है डिस्कस किया था, लेकिन फिर भी कई सारे लोग जो है मुझे कमेंट किए और कॉल किए, मैसेज किए। हो सकता है कि वो पूरी वीडियोस को हमारी नहीं देख पाए होंगे, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि जब भी मैं वीडियोस बनाऊँ आप पूरी वीडियोस को देखो, तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज आपको समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो आर एम ओ का जो है सिलेबस आपका होने वाला है जो कि एम बी बी एस के बेसिस पे होगा। तो जनरल स्टडीज़ का 25 क्वेश्चन, मेडिकल नॉलेज से रिलेटेड एलोपैथी का 60 क्वेश्चंस और इंटरव्यू का जो है 15 क्वेश्चन, इस तरीके से टो, टोटल सौ क्वेश्चन जो है आपके मतलब यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं ये आपके जो है हो जाएँगे। और इस क्वेश्चंस के आधार पे ही जो है आपका मार्क्स जो है दिया गया है। सौ मार्क्स का आपका एग्ज़ाम होगा, सौ क्वेश्चंस होंगे और एक एक सौ बीस मिनट है ना, यानी दो घंटे का जो है आपको टाइम दिया जाएगा। वही अगर बात किया जाए यहाँ पे असिस्टेंट टीचर का, तो जनरल स्टडीज़ से 20 क्वेश्चंस, जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चंस, जनरल एम्पलीट्यूड से 20 क्वेश्चंस, इंग्लिश से 20 क्वेश्चंस और जो बीएड किए हैं या डीएलएड किए हैं उससे रिलेटेड आपका जो है यहाँ पे 20 क्वेश्चन, टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के 120 मिनट आपको जो है यहाँ पे दिए जाएंगे। वही अगर बात किया जाए जूनियर असिस्टेंट के लिए, तो यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के से 20 क्वेश्चंस, जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चन, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड यानी मैथ से 20 क्वेश्चंस, इंग्लिश से 20 क्वेश्चन और जो कंप्यूटर का जो कॉन्सेप्ट है, जो बेसिक नॉलेज है इंटरमीडिएट से रिलेटेड, उससे जो है आपका 20 क्वेश्चन, टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के होंगे, 120 मिनट यहाँ पे जो है आपको दिया जाएगा। यहाँ पे जो भी लोग यहाँ पे इस फॉर्म को अप्लाई किए हैं उन लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वे लोग जो है अपना इंतज़ार करेंगे admit card को। क्यों? क्योंकि admit card कब आएगा? पंद्रह फरवरी को जो है आपका यहाँ पे admit card जो है जारी किया जाएगा। ये एक एक्सपेक्टेड बातें जो है बताया जा रहा है, ठीक है। ये एक एक्सपेक्टेड है कि पंद्रह फरवरी को आ जाएगा, लेकिन उससे पहले तो नहीं आएगा। जब भी admit card आएगा तो उसके बाद ही आएगा। और ये जो है आपका फॉर्म जो लोग भर दिए हैं उन लोगों के लिए अच्छी बात है, जो लोग नहीं भरे हैं अब उसमें कुछ कर भी नहीं सकते हैं, क्योंकि ये जो फॉर्म था ये आपका 10 दिसंबर से 10 जनवरी तक जो है ये भरा जाने वाला था और लास्ट डेट था। और इसका जो एग्ज़ाम्स होने वाली है वो शाहजहाँपुर में होने वाली है। अब यहाँ पे एक और स्टूडेंट्स का कमेंट था कि सर आप हमें ये बताइए कि इसका जो फॉर्म है, है ना, ये जो फॉर्म है ये कितने भरे गए हैं, है ना। तो देखो डियर, इसका कोई एक ठोस कोई बोर्ड तो ये नहीं बताता है कि भाई इतना फॉर्म भरा गया है। आप न्यूज़पेपर, लोकल न्यूज़पेपर आप पढ़ते रहिए, आपको कई बार होता है कि न्यूज़पेपर में थोड़ी बहुत डिटेल्स आ जाती है कि हाँ इसके लिए एक सीट के लिए इतने लोगों ने जो है फॉर्म भरा है, तो आपको जो है उससे रिलेटेड आपको जो है अपडेट मिलेंगे। अगर इसी तरीके का और वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए और इसी तरीके का और भी आपको अपडेट मिलता रहेगा टाइम टू टाइम। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.